Hi everyone, welcome to digital GK classes. तो आप में से बहुत से लोग ये जानना चाहते हैं कि CTET का एग्ज़ाम जो है वो कब से स्टार्ट होगा, इसलिए क्योंकि हमको रिवीजन करना है। यस, क्योंकि बहुत से लोग कमेंट कर रहे थे कि आप प्लीज़ इतना बता दो कि कब तक हो सकता है, सो that हम रिवीजन करने लगे। अदरवाइज जब पता चल जाता है कि चलो एक हफ्ते बाद है, तो आपको पता ही है कि अगर आपने पेपर वन भी भरा है, पेपर टू भी भरा है, एंड हमें बहुत सारे प्रीवियस करने होते हैं एग्जाम से पहले, रिवीजन भी करना होता है। तो उसी से रिलेटेड ये वीडियो है। मैं आपको एक पॉसिबल, एक संभावित डेट जो है वो बता सकती हूँ, एंड और भी चीज़ें, फैक्चुअल चीज़ें ही बताऊंगी, इधर उधर की नहीं, आपको पता ही है। जो CTET ने जो खुद बोला है ऑफिशियल वेबसाइट पे, वही सारी चीज़ें मैं आपको दिखाकर बताऊंगी, ठीक है। सो that आप जो है एकदम टेंशन फ्री रिवीजन करें, अपना प्रीवियस ईयर करो और अपनी स्पीड बढ़ाओ। तो जो लोग नए आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। यहाँ से आपको कैसे एग्जाम को क्लियर करना है, इन्फॉर्मेशन, हर एक छोटी सी बड़ी चीज़, प्लस CTET के एग्जाम के टाइम पे एनालिसिस बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपने आपका पेपर लास्ट में होता है तो मैं आपको ये चीज़ रेकमेंड करूंगी कि प्लीज़ आप हर दिन का एनालिसिस वाला वीडियो ज़रूर देखना। मैं आपको इस चैनल पे कराती रहूँगी कि आज किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे हैं, वो बहुत हेल्प करते हैं। पता चलता है कि क्या CTET ने, CTET ने कुछ नए टाइप्स के जो क्वेश्चंस हैं वो पूछ रहा है या नहीं, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सब्सक्राइब आपने कर ही दिया होगा। देखिए, सबसे पहले अब आप एक चीज़ मान के चलो, जैसा कि बुलेटिन इन्फॉर्मेशन में भी लिखा है कि दिसंबर से जनवरी के बीच में ही होगा। मैंने पिछली वीडियो में भी बताया था, बट दिसंबर में कोई डेट तो दिया नहीं है। जनवरी तो चलो मान के चलते हैं कि पूरा महीना होगा। तो क्या अभी भी थोड़ी बहुत भी संभावना है कि पेपर जो है वो दिसंबर में होने के चांसेस हैं या नहीं है? अगर मैं आपको इस पर एकदम क्लियरली कुछ बताना चाहूँ तो यही मैं बोल सकती हूँ कि देखो, पेपर जो है ना वो आपका दिसंबर में होगा, ठीक है, बट कितने शिफ्ट होंगे ये मैटर करता है ना। अगर जैसे कि आप में से बहुत से लोग हैं ये भी बोल रहे हैं कि अगर हमें केवल दो दिन पहले पता चलेगा कि कहाँ पर है, तो जिस अगर दूसरे सिटी में गया होगा तो हम कैसे जाएंगे, रिजर्वेशन वगैरह कैसे कराएंगे। यस, ये भी एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो, सबसे पहले मैं आपको कंपेयर कंपैरिजन जो है वो बताना चाहूँगी, अपने आप सारी चीज़ें आपको क्लियर हो जाएंगी। देखिए, पिछले साल जो पेपर हुआ था ना, उसमें इस साल के जैसा नहीं था कि पहले आओ पहले पाओ, हमारे में ऐसा कुछ भी नहीं था, फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व कुछ भी नहीं था। तो जिसको जब मन किया ना, जिस हिसाब से उसने फॉर्म भर दिया। उतने बच्चे भी नहीं थे कि हम ये सोचें कि अरे हमें मिलेगा या नहीं। मैंने जिस सिटी में भरा था मुझे वही सिटी मिली, जिसने लास्ट में भरा था उसको भी वही सिटी मिली है। तो इसलिए ये टेंशन थी ही नहीं कि हमें जो है एडमिट कार्ड का भी उतना टेंशन नहीं था। क्यों? क्योंकि मुझे पता था ना कि जो सिटी मैंने भरा है, जहां पर मैं रह रही हूँ, मेरा सेंटर तो वही जाने वाला है। तो चाहे दो दिन पहले आए, चार दिन पहले आए, कोई फर्क ही नहीं पड़ता है। बट इस बार ऐसा नहीं है।
तो मुझे ऐसा लग रहा है ना कि हमें जो हम हमारे पास तो बहुत कम समय था कि कहाँ पर गया है। आप लोगों के साथ मुझे ऐसा लगता है ना कि आपको पता चल जाएगा थोड़े से, कम से कम चार से पाँच छः दिन पहले ही आपको पता चल जाएगा कि आपका जो है कहाँ किस सेंटर में गया है। नहीं तो ये गलत भी होगा ना कि जिसका दूर गया है वो कैसे रिजर्वेशन कराएगा, वो कैसे दो दिन में जाएगा। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि इस बार थोड़े बहुत चेंजेस होंगे, सच में होंगे। जैसा कि पिछली बार के कम, पिछली बार भी ऑनलाइन था बट उसमें पहले और पहले पाओ का नहीं था, इस बार है तो इस बार आपको थोड़े बहुत चेंजेस देखने को मिलेंगे। तो आप एकदम टेंशन फ्री रहो। सीबीएसई के द्वारा जो है आपको सब कुछ एकदम ऑफिशियल वेबसाइट पे पता चल जाना है कि कब कहाँ आपका पेपर होगा। और यस, दो दिन पहले तो वो नहीं बताएंगे। जो लोग भी ये सोच रहे होंगे कि दो दिन पहले पत, पता चलेगा तो हम कैसे जाएंगे, ये भी चेंजेस होंगे, ठीक है। तो ये क्लियर रखो एक, एक बार में। अब दूसरी चीज़ कि दिसंबर में कितने पेपर होंगे। देखिए, पहले ये हो रहा था कि चलो अगर 16 दिसंबर से पेपर, जैसे कि पिछली बार था 16 दिसंबर से स्टार्ट हो गया था, तो 16 दिसंबर से हमारा जब पेपर स्टार्ट हुआ था ना तो 10 दिन पहले पता चल गया था। और अब आप सोचो अगर 16 दिसंबर से होने वाला होता तो क्या अभी तक पता नहीं चल गया होता? इसका मतलब आपका पेपर जो है वो 16 दिसंबर से वैसे भी नहीं होना है, तो कब होगा? तो मुझे ऐसा लग रहा है कि पेपर आपका ना 25 दिसंबर के बाद ही होगा। और लेकिन एक चीज़ है कि आपको 20 तक पता चल जाएगा। नेक्स्ट वीक में मैं आपको इतना बोल सकती हूँ कि नेक्स्ट वीक में आपको सब कुछ एकदम क्लियर हो जाएगा एग्जाम की डेट। और जैसे ही एक डेट पता चलेगी ना, तुरंत हमारे सारे के सारे डाउट्स खत्म हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि एक डेट आ गया, इसका मतलब अब आपके एग्जामिनेशन स्टार्ट है, अब आपका पेपर कभी भी हो सकता है। दूसरी चीज़, सबका डेट पता नहीं चलता है, तो आप सब एकदम तैयारी में रहिए, क्योंकि आपको खुद भी नहीं पता है कि आपका पेपर मिड में होगा, लास्ट में होगा, स्टार्टिंग में होगा। तो आप अपनी तरफ से हंड्रेड परसेंट करके चलिए, पूरा रिवीजन कर लो, जितना भी रिवीजन करना है एक हफ्ते में कर लो। एक हफ्ते के बाद आपके पास समय नहीं बचेगा। जो लोग भी सोच रहे हैं कि मेरा लास्ट में आएगा, उन, उनको भी मैं एक चीज़ रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, आप ये मत सोचिए कि आपने लास्ट में भरा है, कुछ भी हो सकता है, रैंडम सब कुछ हो, होगा, ठीक है ना। ये नहीं है कि आपका अल्फ़ाबेट है या फिर आपने स्टार्टिंग में भरा है, लास्ट में भरा है, कुछ भी मैटर नहीं करता है। मैंने अपना खुद का एग्जाम्पल आपको बताया हुआ है कि मेरा खुद का लेटर पी से है बट अल्फ़ाबेट का, बट मेरा एग्ज़ाम जो है लास्ट में पड़ा था, मतलब जनवरी में था, और जिनका जो है एस टी था उनका पहले ही हो गया था, मेरे से पहले। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो अब आपको पता चल चुका है, नेक्स्ट वीक में हंड्रेड परसेंट आपको कुछ ना कुछ पता जरूर चलेगा पेपर कब से है, क्योंकि अगर ये लोग नेक्स्ट वीक में नहीं निकालेंगे तो आप सोचो ना दिसंबर में कितने ही दिन बचे हैं। अब ऐसा तो होगा नहीं ना कि अट्ठाईस को पेपर है और दो दिन पहले पता चलेगा, दस दिन पहले तो बताना ही होगा। दस दिन पहले आपको पता चल जाएगा आपका पेपर, आपका एग्जामिनेशन का डेट। अब एडमिट कार्ड को बताती हूँ। देखो, एडमिट कार्ड हमारा दो दिन पहले आया था, मुझे ऐसा लग रहा है कि आपको हमसे ज़्यादा पहले पता चल जाएगा अपना एडमिट कार्ड। आपको ये पता चल जाएगा कि आपका किस सिटी में है। पहले बार में क्या था कि हमें केवल डेट पता चला था। फॉर एग्जाम्पल मुझे बस ये पता था कि मेरा पेपर चार जनवरी को है, सेंटर नहीं पता था। ऑफ कोर्स नहीं पता चलेगा ना, क्योंकि पहले तो ये कंफर्म था कि मेरा जहाँ पे मैंने भरा वही मुझे मिलेगा।
तो आप लोगों के साथ लेकिन ऐसा नहीं होगा, क्योंकि सब कुछ चेंज है इसमें। पहले तो फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व्ड है एंड बहुत सारे बच्चे हैं, आना जाना भी है, एक जगह से दूसरी जगह जाना है। ज़रूरी नहीं है कि जो आपने प्रेफरेंस दिया होगा वही आपको मिले। अगर आपने लास्ट में भरा है या फिर मिड में भी भरा होगा तो ये सारी चीज़ें सब कुछ इनके साइड से एकदम से उलझा हुआ है, कुछ भी कोई नहीं कह सकता है। बट एक चीज़ की श्योरिटी है कि आपको अपना पता चल जाएगा, पहले ही आपको अपना सेंटर पता, सेंटर नहीं, आपको अपनी सिटी पता चल जाएगी। सेंटर तो देखो दो दिन पहले ही पता चलेगा, और उस पर एक रीज़न भी है, और वो रीज़न ये है ना कि देखो अगर इतने सारे बच्चों का एग्जाम होना है, ज़रूरी नहीं है ना कि जहाँ पर हर जगह पे आपको वो सेंटर अवेलेबल हो, जहाँ पर सिस्टम हो, जहाँ पर कंप्यूटर वगैरह हो, वहीं पर तो पेपर होगा ना। अब ऑफलाइन में क्या होता था ना कि कहीं पर भी करा दो, कोई भी स्कूल में करा सकते हैं, इसलिए दिक्कत नहीं थी। लेकिन यही दिक्कत है कि सिस्टम होना चाहिए। तो जिस सेंटर में सिस्टम्स होंगे, इतने सारे बच्चों का एग्जाम करना है, तो धीरे धीरे जो बच्चे जिनका पेपर होता जाएगा वो जगह खाली होती जाएगी, तो आपको दो दिन पहले वो अलॉट कर दिया जाएगा। बस यही रीज़न है दो दिन पहले का, ठीक है। तो अब बिल्कुल भी टेंशन मत करना। मैं आपको एक एडवाइस देना चाहूँगी, एक हफ्ते के बाद आपका एग्जाम एग्जाम जो है सब कुछ एकदम क्लियर हो जाएगा, क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा। और एक हफ्ते का बस वेट करो, लेकिन एक हफ्ते के बीच में अपनी तैयारी हंड्रेड परसेंट रखो, रिवीजन कर लो, क्योंकि क्या पता आप में आप ही में से कुछ लोगों का पेपर पहले पड़ जाए, ये भी तो हो सकता है ना। तो इसलिए अपने तरफ से पूरी तैयारी कर लो, हर पेपर वन पेपर टू सबका रिवीजन कर डालो। जो मैंने फ्री में बताया था प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, वहां से सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस दोबारा से स्टार्ट करो, दोबारा से करो। ऑनलाइन एग्जाम कैसे देते हैं वो भी मैंने बनाया हुआ है, एक और मैं पूरा स्क्रीन रिकॉर्ड करके बनाने वाली हूँ जिसमें आपको और भी अच्छे से क्लियर दिख जाए, क्योंकि पहले तो मैंने ऐसे कैमरे से रिकॉर्ड किया था और साउंड वगैरह भी उसमें उतने अच्छे से क्लियर नहीं आ रहे थे। तो मैंने सोचा है कि अभी एक दो दिन में आपको लैपटॉप से पूरा स्क्रीन रिकॉर्ड करके दिखा दूंगी कि वहां पे आपको थोड़ा सा भी कंफ्यूजन ना हो, ठीक है। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करो, मल्टीपल रिवीजन करो, मॉक टेस्ट दे लेना। ज़्यादा मॉक टेस्ट उतना फ़ायदा नहीं लगता है, क्योंकि मैंने तो मॉक टेस्ट उतना दिया नहीं था, मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस ही किए थे। अगर आपके पास previous year questions online mode में है तो वो करो, सबसे बेस्ट है, उससे बेस्ट कुछ नहीं है। ऑनलाइन वाला पूरा पेपर एक बार और अच्छे से स्टार्ट कर, स्टार्टिंग से कर डालो, आपके नंबर सच में बहुत अच्छे आएंगे। और जो आपने शॉर्ट नोट्स बनाए हैं वो भी रिवीजन करते रहिए, क्योंकि एक हफ्ता जैसे ही आपको पता चलेगा ना कि आपका ही पहले है, मैं सच बता रही हूँ, जिसको पहले पता चल जाता है ना कि यस इनका पहले पड़ा हुआ है, तो बहुत टेंशन रहती है। एक तो सबसे पहले पड़ा है, एकदम लगता है कि नया है, और जिनका धीरे धीरे बीच में रहता है ना, आप देखना उनकी टेंशन थोड़ी सी कम होगी आपके कंपेयर में। तो आप अभी से तैयारी कर लीजिए। मैंने आपको कोई डेट नहीं बताई है, तो आप आ, कुछ लोग आके बोलेंगे कि अरे तुम क्या डेट बता रही हो। मैंने कोई डेट नहीं बताया, मैं आपको एक बता रही हूँ कि आपको तैयारी अब अच्छे से स्टार्ट करनी चाहिए। एक हफ्ते के बाद आपको कभी भी कुछ भी पता चल जाएगा, क्योंकि ऐसा तो नहीं है ना कि जनवरी में ये लोग स्टार्ट करेंगे। तो अगर जनवरी में स्टार्ट करना है तो आपने बुलेटिन इन्फॉर्मेशन में ये क्यों लिखा है कि दिसंबर से जनवरी के बीच में पेपर होगा? CTET के ही ऑफिशियल वेबसाइट की बात कर रही हूँ मैं।
तो इतना आप, इतने तो आप समझदार हैं ही कि अगर CTET ने CTET ने अपने ऑफिशियल वेबसाइट पे लिखा है तो दिसंबर से ही स्टार्ट होगा। सारी इन्फॉर्मेशन मैंने दे दी है, कोई भी डाउट हो कमेंट कर लीजिएगा। और टैग वर्ड मैं मैथ का जो है भेज दूंगी Telegram पे, आप परेशान मत होइए, पूरा अच्छे से लिख के आज मैं भेज दूंगी, ठीक है। जो क्लासेज हैं वो जरूर देखिएगा, मैराथन क्लासेज भी अच्छे से तैयारी करो, सभी का CTET अच्छे नंबर से क्लियर होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक जरूर कीजिएगा और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले सो that कोई भी इन्फॉर्मेशन मैं आपको देना चाहती हूँ वो आप तक सही टाइम पर पहुंचे। Thanks for watching.